नमस्कार, देख रहे हैं आप kashish news और मैं हूं आपके साथ विनीता मिश्रा। bihar और jharkhand का लोकप्रिय चैनल kashish news ने आज अपनी स्थापना के 11 साल पूरे कर लिए हैं। इस मौके पर jharkhand में कशिश दफ्तर में केक काटा जा रहा है। हम आपको kashish news के रांची ऑफिस लिए चलते हैं, जहां हमारी सहयोगी रुचि हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। रुचि, kashish news ने शानदार 11 साल पूरे कर लिए हैं, 12वें साल में आज प्रवेश भी कर लिया है। क्या कुछ ऑफिस में चहलकदमी है, क्या कुछ कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं रांची ऑफिस में?
जी विनीता, 11 साल पूरे करना, 11 साल का सफर जो होता है वो कम नहीं होता है। 11 साल बेमिसाल, और हम टीआरपी नहीं विश्वास, जैसा कि हमारा कहना है कि हम टीआरपी नहीं विश्वास जीतते हैं, और 11 साल का सफर पूरा किया है और आगे भी यूं ही निरंतर सफर चलता रहे और बेहतर भविष्य हो। कशिश की पूरी परिवार जो है वो यहाँ पर मौजूद है और आप देख रही हैं कि 11 वर्ष पूरे होने के जश्न में वो खुशियां मनाई जा रही हैं। और ये हमारा कशिश का एक छोटा सा परिवार यहाँ पर उपस्थित है। कशिश के जो कह सकते हैं कि स्टेट कोऑर्डिनेटर, एक गार्जियन स्वरूप, जिनके हाथ में jharkhand की बागडोर अभी है, उनसे हम बात करते हैं। सर, 11 साल हमने पूरा किया है, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस खुशी के अवसर पर?
देखिए रुचि, अगर हम बात करेंगे पत्रकारिता की तो जो है कशिश परिवार जो है आज निष्पक्ष पत्रकारिता के क्षेत्र में एक बड़ा मिसाल है। लोग जो है कशिश की पहचान ही सच के रूप में जानते हैं और ये जानते हैं कि कशिश में अगर खबर चली है तो वह खबर पुख्ता होगी, क्योंकि खबर कशिश पे खबर चलने के बाद उतरती नहीं है। हमारी कोशिश ये रही है कि हम एक गरीब, जो मजबूर, लाचार और समाज के अंतिम पायदान पे जो बैठे व्यक्ति हैं उनकी आवाज़ बने। हम उनकी आवाज़ बने जो सरकार से गुहार लगाते हैं, हम उनकी आवाज़ बने जो सरकार जो चाहती हैं, जो सरकार की जो योजनाएं हैं वो लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं। एक तरह से अगर कहा जाए तो हम लोग किसी का मतलब टीआरपी के रेस में नहीं है, हम लोग लोगों का दिलों को जीतने की कोशिश किए हैं और इन 11 सालों में हमारी कोशिश कामयाब रही है। लोगों का भरोसा हम पे रहा है, हम लोगों का भरोसा जीतने में कामयाब रहे और हम यकीन दिलाते हैं लोगों को कि आगे भी इसी तरीके से हम आपके विश्वास पे, आपके भरोसे पे पूरी तरह खरा उतरेंगे और लोग आप जिन उम्मीदों को, जिन आकांक्षाओं से हमारी ओर देख रही है जनता, समाज के अंतिम पायदान पे बैठी हुई जनता जिन उम्मीदों से हमारे पास आती है या हमारे तक सूचनाएं पहुंचाती है, हम उन सूचनाओं को लोगों तक ज़रूर पहुंचाएंगे और इस बात का पूरा भरोसा दिलाते हैं कि इसमें कहीं किसी भी तरह की कोई कोताही नहीं होगी। और जो विश्वास, जो भरोसा पिछले 11 सालों में आपने जताया है, आने वाले दिनों में कशिश परिवार उस भरोसे पे, और भी खरा उतरेगा। जो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, इस जो और जो निर्वहन करना होता है कर्तव्य को, वो आगे भी करता रहेगा। जी
तो विनीता, अभी आपने सुना कि हमारे जो स्टेट कोऑर्डिनेटर हैं उन्होंने कहा 11 साल कम नहीं होता है, केक काट कर जो है वो खुशियां मनाई जा रही हैं, एक दूसरे को खिलाया जा रहा है।
जी
और खासकर हम जनता को यह बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जो जनता है वो हमारे भरोसे पर अभी तक उनके भरोसे को हम जिंदा रखे हैं, भरोसे पर कायम रहे हैं, तो आगे भी ये भरोसा बरकरार रखेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी हैं राजेश जी, इस भरोसे को हम कायम रखेंगे। क्या कुछ 11 साल का सफर कम नहीं होता है, क्या कहना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, यह एक परिवार जैसा है। पिछले 8 सालों से हम यहाँ सेवा दे रहे हैं। पत्रकारिता के क्षेत्र में बहुत ही उतार चढ़ाव हुआ, सभी संघर्ष के साथ हम लोग अभी डटे हुए हैं। कोरोना का 2 साल का पीरियड था, उस समय भी हम लोग निष्पक्ष और ईमानदारी से अपना कार्य को किए। तो एक तरह से घर का परिवार और यह दफ्तर जो है पूरे परिवार जैसा ही है, सभी लोग मिलजुल कर काम करते हैं। अभी तो यह चैनल 11 वर्ष यानी युवा अब धीरे धीरे हो रहा है, एक लंबी और छलांग लगाने की उम्मीद है हम लोगों को।
जी तो राजेश जी ने जैसा कहा कि 11 वर्ष, अभी तो धीरे धीरे युवा हो रहा है, यानी कि जब युवा अवस्था आएगी तो और भी निखर कर सामने आएगा कशिश परिवार, और आगे भी हम जनता की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे। तो इसी के साथ जो है हमारा ये सफर कायम रहेगा, जिंदा रहेगा आगे।
रुचि, 11 साल हमने पूरे कर लिए हैं, 12वें साल में हमने प्रवेश भी कर लिया है। 11 साल बेमिसाल रहा है। ऐसे में कितने चैनल आए, कितने चैनल चले गए, लेकिन kashish news लगातार लोगों की जो उम्मीद है उस उम्मीदों पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करता है, खरा भी उतरता है और आगे भी ये कोशिश जारी रहेगी। रांची में और भी आपके सहयोगी हैं, उनका क्या कुछ कहना है, कैसा लग रहा है कशिश परिवार 12वें साल में प्रवेश कर गया है?
जी बिल्कुल, और भी हमारे जो सहयोगी हैं उनसे भी मैं मिलाना चाहती हूं और उनसे भी मैं बात करना चाहूंगी कि वो क्या इस जो है बात करते हैं। हमारे सर ही हैं, वो कुछ करना चाहते हैं जो स्टेट कोऑर्डिनेटर है।
जी
सर, jharkhand की जनता की जो उम्मीद है वो किस तरह से कायम रखा जाए, चूंकि कितने चैनल आए कितने चले गए, और जो कशिश ने अपना जो उम्मीद है वो बरकरार रखा, जनता जो है विश्वास करती रही, और कहें तो जो तमाम उच्च पदाधिकारी हैं, वरीय है, पॉलिटिशियंस हो या एजुकेशन से हर क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों का विश्वास जो है वो कशिश पर टिका रहा। क्या कुछ कहना चाहेंगे सर?
देखिए रुचि, जैसा कि मैंने पहले बताया कि सत्ता के गलियारे की बात हो या फिर गरीब के दरवाजे की बात हो, हमारी कोशिश रही है कि हर बात को, हर आवाज़ को एक स्वर में उठाए और इसको लेकर के हम लगातार प्रयास करते रहें। हमारी पूरी टीम बात चाहे हम राजधानी रांची की करें, यहाँ प्रोजेक्ट भवन की करें या पाकुड़, गुमला, चाईबासा, सारंडा के जंगलों की करें, जहाँ पे लोग नहीं पहुँच पाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल रुचि, हम निष्पक्षता के साथ तमाम खबरें दिखाते रहे हैं और आप हमसे जुड़ी रांची का जो वातावरण था, जिस तरीके से केक काटा गया, आपने वो तस्वीर दिखाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हमारी टीम, हमारे लोग, हमारे परिवार के सदस्य।